तुम छोड़कर गए तो तुमको गोली मार दूंगी, नहीं तो खुद को गोली से उड़ा लूंगी। ये शब्द क्रिस्टल पैराडाइज अपार्टमेंट के फ्लैट नंबर 203 लिव इन में रह रहे प्रतापगढ़ के ऋषभ सिंह भदौरिया और मेकअप आर्टिस्ट रिया गुप्ता के बीच हुई कहासुनी के हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बुधवार 16 अगस्त की देर रात ऋषभ और रिया गुप्ता दोनों पार्टी से लौटे और नशे में होने की वजह से सो गए। मगर अगली सुबह यानी 17 अगस्त को उठते ही दोनों में कहासुनी होने लगी। धोखा देने के आरोप लगाते हुए ऋषभ ने रिया को छोड़ने की धमकी दे डाली। ये सुनकर रिया ने किसी परिचित वकील से बात की और केस दर्ज कराकर जेल भेजने की बात कही। इसे लेकर कुछ देर फिर कहासुनी हुई दोनों के बीच में। इस बीच रिया ने अपने दूसरे दोस्त को कॉल कर सबक सिखाने की बात कही, जिसके बाद नाराज ऋषभ ने अपनी अवैध पिस्तल से रिया के माथे और सीने में दो गोलियां मार दी और फ्लैट में ताला बंद करके वहां से निकल गया। और देर रात तक वो इंदिरा नहर, गोसाईगंज और इकाना स्टेडियम के आसपास घूमता रहा। वैसे आपको बता दें कि पूछताछ में ऋषभ सिंह ने यह कबूल किया है कि रिया के झूठ और बढ़ते पैसों की मांग उसे परेशान कर रही थी। वो कुछ दिनों से लुलु मॉल में एक मेकअप सैलून खोलने के लिए पैसे मांग रही थी, लेकिन जो ऋषभ था वो मना कर रहा था। रिया शादी का दबाव भी बना रही थी और शायद ये भी रिया की मौत की वजह बना। असल में lucknow में मेकअप आर्टिस्ट रिया गुप्ता की हत्या की वजह जो असल में अभी तक पता चला है या लगता है वो है शक का कीड़ा। जी हाँ, रिया खुले विचारों वाली एक लड़की थी और जिंदगी अपने हिसाब से जी रही थी। पहले ऋषभ को भी रिया की ये लाइफस्टाइल पसंद थी। दोनों लिव इन में रहने लगे थे। यही नहीं, उसे लगता था कि रिया किसी और को डेट भी कर रही है। ऋषभ के दिमाग में शक आ चुका था। उसके दिमाग में ये लग रहा था कि रिया उसको धोखा दे रही है, वो किसी और को डेट कर रही है। इसलिए ऋषभ उसकी लाइफस्टाइल पर, ऋषभ उसकी लाइफ, लाइफस्टाइल पर कंट्रोल करने चाहता था। उसको बाहर निकलने से मना करने लगा, दोस्तों से बात करने को मना करता था। ऋषभ के दिमाग में शक इस कदर बैठ गया था कि उसने रिया के दिल और दिमाग में गोली मारकर हत्या करने की जो एक प्लानिंग थी वो कहीं ना कहीं उसने अपने दिमाग में कर ली थी। ऋषभ वैसे प्रतापगढ़ का रहने वाला है और अपने दोस्तों से कहता था कि वो राजा भैया का करीबी है। रिया को भी वो बार-बार यही कहकर डराता था, उस पर रौब झाड़ता था, उस पर बंदिशें लगाता था, उसे रोक टोक करता था उसकी जिंदगी में, उसे लोगों से मिलने से मना करता था। मगर रिया जब शादी का कहती तो वो शादी के लिए तैयार नहीं होता था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जो रिया के रिश्तेदार हैं वो लगातार बेटी को फोन कर रहे थे 17 अगस्त के बाद, या कहें कि 16 अगस्त की रात या 17 अगस्त के दरमियान में। लेकिन जब काफ़ी देर तक रिया ने फ़ोन रिसीव नहीं किया तो उसके रिश्तेदार फ्लैट पर पहुंचे, दरवाज़ा खोलकर अंदर गए तो उन्होंने देखा कि बेटी की लाश पड़ी थी। इसके बाद पुलिस पहुंची, क्योंकि ऋषभ फ्लैट से गायब था इसलिए सीधा जो शक गया पुलिस का वो ऋषभ पे गया। हालांकि थोड़ी देर के बाद पुलिस ने ऋषभ को पकड़ लिया था। दरअसल ऋषभ प्रतापगढ़ के भदौरिया के पूर्वा का रहने वाला है और उसके पिता सिंचाई विभाग में एक बाबू हैं और भाई जो हैं एक स्कूल चलाते हैं ऋषभ के।
ऋषभ प्रतापगढ़ से एमएससी करके lucknow में जॉब ढूँढने आया था। यहाँ कृष्णनगर, परिकल्प नगर में किराए के मकान में रहता था। ऋषभ को लग्जरी लाइफ जीना पसंद था। अक्सर वो गोमती नगर की स्मिथ बिल्डिंग में जाता था। खुद को रईस साबित करने के लिए वहां पे खूब पैसे खर्च किया करता था। और यहीं स्मिथ बिल्डिंग में नवंबर 2022 में एक बार पार्टी के अंदर, बार पार्टी के दौरान रिया से ऋषभ की मुलाकात हुई। ऋषभ के रईसी अंदाज से रिया उसके करीब आ गई। कहा जाता है कि दोनों की पहली दोस्ती इसी तरीके से हुई। फिर दोनों साथ ही में पार्टियों में आने जाने लगे। इसके बाद दोनों ने तय किया कि हमें साथ रहना चाहिए। क्रिस्टल पैराडाइज अपार्टमेंट में इसके बाद दोनों ने किराए पर फ्लैट लिया और शुरू के दो तीन महीने तक तो सब कुछ ठीक चलता रहा, मगर धीरे धीरे ऋषभ के लिए रिया का खर्च उठाना मुश्किल होता चला गया। लेकिन रिया अपनी ही तरी अपनी ही तरीके से जिंदगी जी रही थी। वो पहले की तरह पार्टियां करती, दोस्तों के साथ टहलती, दोस्तों के साथ घूमती। इस बात को लेकर ऋषभ और रिया के बीच में अक्सर कहासुनी होती, टकराव शुरू हो गया था। रिपोर्ट्स के मुताबिक ऋषभ ने पूछताछ में पुलिस को बताया है कि रिया के झूठ और बढ़ती पैसों की मांग ने मुझे परेशान कर दिया था। वो कुछ दिनों से लुलु मॉल में मेकअप खोल मे, मेकअप सैलून खोलना चाहती थी। इसके लिए उसको पैसे चाहिए थे। साथ ही रिया शादी का दबाव भी बना रही थी और गुरुवार दोपहर हम फ्लैट में थे, हमारे बीच शादी को लेकर झगड़ा हुआ। उसने धमकी दी कि छोड़कर गए तो तुमको गोली मार दूंगी, नहीं तो खुद को मार लूंगी गोली। उसने ऋषभ ने पुलिस को यह भी बताया है कि रिया बहुत कुछ पाने के लिए कुछ भी करने को तैयार थी। वो जो दिखती थी वो थी नहीं। ऋषभ ने कहा कि उसने अपने जीवन की कई सच्चाइयों को छिपा रखा था। वो शादी का दबाव बना रही थी जबकि रोज नए लड़कों के साथ घूमती थी। उसने लग्जरी कार में, असल में कुछ दिन पहले रिया ने एक लग्जरी कार में बैठकर एक वीडियो बनाकर इंस्टाग्राम पर पोस्ट किया था। इसको लेकर भी इन दोनों के बीच में विवाद हुआ था। जब उसने मारने और मरने की धमकी दी तो इसने सोच लिया कि उसे अब गोली मार देगा। दरअसल रिया ने अपने इंस्टा पर 8 अगस्त को कार का एक वीडियो अपलोड किया था। इसमें वो कार ड्राइव कर रही थी और बैकग्राउंड में चल रहा है हर बार दुश्मनों से बच नहीं जाओगे। यही नहीं, रिया ने कैप्शन में उस वीडियो के लिखा था I don't care. Police की पूछताछ में ऋषभ ने यह भी बताया मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कि कुछ दिनों से उसका दिल और दिमाग दोनों खराब कर दिया था रिया ने। इस वजह से उसे वो दूरी बनाना चाहता था, मगर थर्सडे को उसकी हरकतों से वो इतना तंग आ गया कि हत्या का इरादा उसने बना लिया था। ऋषभ ने आगे पुलिस को यह भी बताया, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक है ये, कि उसने ठान लिया था कि रिया के दिल और दिमाग में ही गोली मारेगा।
इसलिए उसने एक गोली सिर में तो एक गोली सीने में मारी थी। दो गोलियों की पुष्टि ये पोस्टमार्टम रिपोर्ट में भी आई है रिया की कि दो गोलियां रिया को लगी थी। एक गोली सिर पर बाएं आंख के ऊपर लगी है जो पिछले हिस्से से दिमाग सर के पीछे से निकल गई थी। दूसरी गोली बाएं सीने में ऊपर की तरफ लगी है जो फेफड़ों को पार करके बाहर निकल गई है। फिलहाल रिया और ऋषभ की इस कहानी के ऊपर आपका क्या कहना है, आपका क्या सोचना है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। बाकी देश और दुनिया की क्राइम की खबरों के लिए देखते रहिए crime Tak.